Dear student, today I am discussing about mammals. Okay, तो आज हम हमारे जो मैमल्स हैं उनकी बात करने वाले हैं, क्योंकि कुछ बच्चों की क्यूरी आई थी कि मैम हमें रेबिट के जो पीडीएफ वगैरह हैं या फिर उनके क्वेश्चन हमें करवा दीजिएगा। तो आज हम कुछ उसके साथ जो क्वेश्चन हम उन्हीं के साथ थ्योरी पढ़ने वाले हैं और उन्हीं को हम क्लियर करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं जो हमारे मैमल्स हैं, कॉर्डेट मैमल्स, उनको कितने, उनके पोर के बेस पे कितने भाग में उसे डिवाइड किया है। और ये क्वेश्चन है जो पिछले कोई भी एग्जाम में आए हुए हैं जो मैमल से रिलेटेड है, तो हम आज डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो आपको ज़रूर बताना कि आपको कितना समझ में आ रहा है और इस जो ये शॉर्ट जो सीरीज़ मैंने बनाई है उससे आपको कितना ज़्यादा बेनिफिट हो रहा है, आपको कितना ज़्यादा लर्न हो रहा है, कितने आपके क्लियर हो रहे हैं कॉन्सेप्ट। तो वीडियो को जब आप पूरा देख लो उसके बाद में आपको मैसेज करना या फिर कमेंट करना है कि आपको कितना यहाँ पे समझ में आ रहा है। ठीक है, तो हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है आज का, वो क्या है, रेबिट है। ठीक है, first question is in rabbit the blastopore develop into feature, then one option is correct. In rabbit the blastopore develop into feature is anus. Second question is floating rib are found in, floating पसलियाँ पाई जाती हैं किसमें, रैबिट। ओके, फ्लोटिंग मैमल्स में मिलती हैं, तो इसका दोनों ही आंसर होगा बी और D. On basis of fate of blastopore two group. ठीक है, वन या first is protostomes and second group is deuterostome. First is blastopore form mouth first, later anus form. Deuterostome is blastopore form anus first, later mouth is form. यानी कि प्रोटोस्टोम में क्या होगा, पहले माउथ का फॉर्मेशन होता है, उसके बाद में जो लेटर हमारा ऑर्गन बनेगा वो एनस बनेगा। ठीक है, उसके बाद में ड्यूटेरोस्टोम की बात करें तो इसमें ब्लास्टोपोर का फॉर्म है वो एनस है वो पहले बनेगी और माउथ है वो बाद में बनेगा। दोनों क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है, तो आप एक याद रखोगे तो दूसरा याद हो जाएगा। जो हमारा प्रोटोस्टोम है उसके एग्जाम्पल है प्लेंटी हेलमेंथीज, एस्के हेलमेंथीज, एनिलिड और मोलस्का। और ड्यूटेरोस्टोम है उसका एग्जाम्पल हमारा इकाइनोडर्मेटा, हेमिकोडेटा और कोडेटा है। ये जो डायग्राम आपको दिख रहा होगा ये अपने रेबिट है उसका पेल्विक ग्रिडल का डायग्राम है। आपने एमएससी या फिर बीएससी लेवल पे जब बोन का हम स्टडी करवाते हैं तो हमें जो प्रैक्टिकल फॉर्म में और ये सारी बोन हमें प्रोवाइड करवाई जाती हैं, हम उससे भी और ये हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, हाँ ये बोन तो मैंने पहले भी कहीं देखी है, तो उसके हम वहाँ पे सीरियसली नहीं लेते हैं इसको, तो हमें याद नहीं रह जाता। ठीक है, तो आज हम पढ़ने वाले हैं कि जो पेल्विक ग्रेडल है उसके कौन कौन से पार्ट है मोस्ट, जिनको मैंने हाईलाइट किया किया है यहाँ पे। ठीक है, तो ये जो हमारा बीच में प्यूबस बोन है, ठीक है, नीचे है प्यूबस सिम्फाइसिस। जो हमारा ये जो एसिटाबुलम है ये आगे जाके क्या करती है, केविटी का फॉर्मेशन करती है। और जो हमारी लॉन्ग बोन है उसी के बनाने में भी इसका जो ये सिटाबुलम जो हमारी केविटी है उसका रोल होता है, जो हमारी लॉन्ग बोन बनती है वो इसी से बनती है। उसके बाद में हम दो पढ़ेंगे, ऊपर वाला पॉइंट है उस पर इलियम होगा और नीचे वाला इस्चियम होगा, ठीक है। और उनके जो मिड पार्ट में बीच में हमारा कोटिलॉइड बोन प्रेजेंट होता है। इस कोटिलॉइड बोन का क्या काम है, ये जो इलियम इस्चियम दोनों को आपस में एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप नहीं होने देती, ठीक है, क्योंकि ये कोटिलॉइड बोन है, ये इलियम और इस्चियम दोनों पार्टों को अलग अलग रखती है, दोनों एक साथ ओवरलैप नहीं हो सकते। तो पूरा ये बॉडी का मूवमेंट और ये बॉडी की जो स्ट्रक्चर है वो बोन आपस में इस तरह होती हैं कि एक दूसरे की कनेक्टिव पॉइंट के फॉर्म में ये प्रेजेंट होती हैं, बट एक दूसरे पर ओवरलैप नहीं करती। ओवरलैप करेंगे तो क्या होंगे, बोन काम ही नहीं कर पाएँगे अपना। तो ये है हमारी पेल्विक ग्रेडल जिस पे क्वेश्चन आया हुआ है। अब अब हम नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है थर्ड क्वेश्चन, उसमें बता रखा cotyloid bone is found in. तो मैंने कोटिलॉइड बोन की खासियत बताई थी आपको कि ये मिड पार्ट में प्रेजेंट होगी, जो इस्चियम और इलियम दोनों को आपस में कनेक्ट या ओवरलैप नहीं होने देगी, बस कनेक्टिव पॉइंट के फॉर्म में मिलती है और ये रेबिट में प्रेजेंट होती है। अभी अभी हमने डायग्राम देखा था, उसमें भी इसको डिस्कस किया है हमने। फिर बात करते हैं zygomatic arch is form in the, तो ये जाइगोमेटिक आर्क है ये अपर जो ऑफ रेबिट में प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो हमारा जो थर्ड ऑप्शन है वो यहाँ पे करेक्ट हो जाता है, अपर जो ऑफ रेबिट। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, जिसमें बता रखा है डायस्टेमा is a. Diastema क्या है? गैप बिटवीन टीथ, जो हमारे टीथ हैं उनके बीच में कितना ज़्यादा गैप है उसी को क्या बोलते हैं, डायस्टेमा बोलते हैं। अब जो फॉर्मूला है डेंटल फॉर्मूला, उसको भी पूछ लिया जाता है। तो डेंटल जो फॉर्मूला है उसमें सबसे पहले हम लिखते हैं इंसीजर, केनाइन, प्रीमोलर, मोलर, ठीक है। दोनों को जो हमारे दो जो है अपर जो लोअर जो, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, अपर जो को ऊपर लिख लेते हैं, लोअर जो को नीचे लिख देते हैं और दोनों को टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं। टू से ऊपर अपर वाले जो है उसको भी मल्टीप्लाई करेंगे और नीचे वाला जो है उससे भी मल्टीप्लाई करेंगे और जो आंसर हमें मिलेगा उसको हम इक्वल टू में रख देंगे। लाइक like इसमें जो हमारा रेबिट है उसमें जो इंसीजर है वो टू परसेंट होते हैं अपर जो में। पहले मैं अपर जो की बात कर रही हूँ, उसके बाद में मैं लोअर जो की बात करूँगी। जो इंसीजर है वो रेबिट में टू परसेंट होता, केनाइन है वो जीरो यानी कुछ नहीं परसेंट होता, प्री मोलर है वो थ्री परसेंट होता, मोलर है वो भी कुछ नहीं परसेंट होता। अब डिवाइड का साइन कर देंगे और नीचे लिखेंगे कि इनर जो में क्या क्या परसेंट होता। तो इनर जो में इंसीजर है वो वन परसेंट होगा, केनाइन है वो जीरो, प्री मोलर टू और मोलर थ्री। इनको टू से मल्टीप्लाई करूँगी तो क्या होगा, ट्वेंटी एट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो रेबिट का जो डेंटल फॉर्मूला है उसमें कितने होते हैं रेबिट में, ट्वेंटी एट होते हैं। तो हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं डायस्टेमा इजी।
Space in teeth lines in rabbit तो यहाँ पे बी ऑप्शन है करेक्ट हो जाता है इसमें सिक्स नंबर के क्वेश्चन में। ये हमारी एटलस वर्टिब्री है, ठीक है? इसमें जो ऊपर वाला पार्ट है, इसका जो बीच में खुला हुआ है थोड़ा पार्ट वो न्यूरल केनाल है। इसका जो साइन करता हुआ न्यूरल स्पाइन है और साइड में इसके न्यूरल आर्च उसके अलावा इसमें प्रेजेंट होता है न्यूरल आर्च वर्टिब्रेटियल कैनाल और उसके अलावा इसमें ट्रांसवर्सल प्रोसेस वो भी प्रेजेंट होती है। Facets of odontoid process facet of articular surface on axis इतनी सारी जो स्ट्रक्चर एटलस में प्रेजेंट। नेक्स्ट बात करते हैं हमारा सेवन्थ क्वेश्चन की atlas vertebra of rabbit is characterize by all of the above character ठीक है, सभी सही है। कैसे? First is absence of centrum इसमें सेंट्रम नहीं पाया जाता। वेरी गुड सही है इसमें। बी बोल रहा है एब्सेंस ऑफ़ प्री जाइगोफाइसिस और एब्सेंस ऑफ़ पोस्ट जाइगोफाइसिस तो इस तीनों करेक्टर वो सही है, आप कहीं लिख भी लो क्योंकि अक्सर पूछ लिया जाता है एग्ज़ाम में। एट्थ क्वेश्चन हमारा animals eating their faeces to digest cellulose content और कार्ल मतलब सेलुलोज को वो कंटेंट को वो क्या कर लेते हैं फेस कर लेते हैं ईटिंग करने के बाद वो कौन से एनिमल्स हैं। इसमें क्या होता है, खुद के ही जो मैमल्स हैं उनको ईट करने का काम हो रहा है, उसको बोलते हैं कॉर्पोफेगस यानी कि ऑप्शन नंबर सी। ठीक है तो यहाँ पे जो हमारा सी ऑप्शन है वो सही हो जाता है और इनको जो भी न्यूट्रिशन मिलता है वो इनका जो बॉडी में सेलुलोज की वजह से डाइजेस्ट हो जाता है। नाइन्थ क्वेश्चन हमारा the vertebral formula of rabbit is code ठीक है तो ये कोड में भी पूछ लिया जाता है। तो जो टोटल है वो वर्टिब्रल फॉर्मूला फोर्टी एट होता है रेबिट में। उसके बाद में ये क्या है सेरिब्रल ओके लंबर है, फिर सेक्रम है और कोडल है। ठीक है तो हम ये मान सकते हैं फोर्टी फाइव से फोर्टी सेवन तक इनके वर्टिब्रल जो है वो रेबिट में प्रेजेंट होती है। जो कोड है इसमें सेरिब्रल है, थेरेसिक है, लेबर है, सेक्रल और कोडल। ये ऑप्शन ए हमारा वो करेक्ट हो जाता है यहाँ पे। सेरिब्रल कोई नहीं होता, थेरेसिक है ट्वेल्व है, लेबर सिक्स और सेक्रल फोर प्रेजेंट होगा और कोडल सिक्सटीन प्रेजेंट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेंथ, जो cotyloid bone is found in. ठीक है, कोटिलॉइड बोन हमने पेल्विक ग्रिडल में ही तो बताया था आपको। तो हम बात कर लेते हैं जो पेल्विक ग्रिडल ऑफ़ रेबिट है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाता। इलेवंथ क्वेश्चन है the zygomatic arch of rabbit is made of maxilla, squamosal and jugal. ये तीनों क्या करता है, कनेक्ट करता है ये arch. Question number twelve in rabbit xiphoid cartilage is present in, तो ये स्टर्नम में प्रेजेंट होता है। ठीक है, रेबिट के स्टर्नम में प्रेजेंट होगा। मैं डायग्राम दिखा देती हूँ आपको। तो ये क्या है, सिक्स बोनी जो सीरीज है उसका बना हुआ होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, स्टर्नम बोलते हैं। ये ऊपर वाला पार्ट इसका मैंडिबुलम है, नीचे जाइफोइड कार्टिलेज है और ये स्टर्नम बड़े हैं, सिक्स जोड़ी है जो भी है, रिब्स वगैरह प्रेजेंट होंगी यहाँ पे। कोस्टल बोन है वो ऊपर वाले पार्ट में प्रेजेंट होती है। Next question is gestation period of rabbit is, खरगोश का जो गेस्टेशन पीरियड वो कितना होता है, twenty eight to thirty two day.
The kidneys of adult rabbit are तो किडनी है जो रेबिट में प्रेजेंट होती है, वो होती है मेटानेफ्रोज या मेटानोफ्रो की जो किडनी है वो ये रेबिट वगैरह मैमल्स उनमें present. The third ventricle is found in the तो ये जो हमारा ब्रेन ऑफ़ रेबिट है वहाँ पे प्रेजेंट होता है वेंट्रिकल। काउपर्स ग्लैंड है वो is present in तो ये कहाँ प्रेजेंट होती है? रेबिट में प्रेजेंट होती है। फिर कभी कभी मैमल्स में भी पूछ लिया जाता है, इसका जो दूसरी नाम है इसका, ठीक है तो मैमल्स में जो ग्लैंड मिलती है वो बर्थोलिन ग्लैंड होती है, जिसका सरनेम बोल सकते हैं, उपनाम बोल सकते हैं, वो काउपर ग्लैंड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो काउपर ग्लैंड है वो रेबिट की होगी। The number of lobes in right and left lung of rabbit are, जो हमारा रेबिट है उसके जो लंग्स हैं, ठीक है, उनमें संख्या पूछ रखा है इसमें कितना, ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही होगा। इसमें जो हमारा राइट लोब है उसमें फोर होगा और जो लेफ़्ट जो लंग है रेबिट के उसमें टू है वो प्रेजेंट होगा, ठीक है। नंबर है लोब, कितने लोब प्रेजेंट होगा, तो राइट में फोर और जो लेफ़्ट है उसमें लोब प्रेजेंट होगी टू की फॉर्म में। ये जो लोब के टाइप है उसमें लेफ़्ट में तो left anterior left posterior, right में जो anterior azygos right anterior right posterior posterior azygos, ये जो लोब है वो फॉर्म में इसके प्रेजेंट होता है लंग्स में और रेबिट में। Fertilization of ovum takes place in rabbit, man and other placenta mammals, तो ये होता है फेलोपियन ट्यूब्स। जो हमारा फर्टिलाइजेशन है वो कहाँ पे प्रेजेंट होता है? फेलोपियन फर्टिलाइजेशन जो प्रोसेस है रेबिट और मैन में कहाँ पे प्रेजेंट होती है? फेलोपियन ट्यूब में संपन्न हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है cells of rubber are found in, तो ये है रबर फाउंड इन रेबिट या खरगोश। ये हमारा क्वेश्चन है Haversian system is characteristic feature of the bones, तो ये किसमें प्रेजेंट होता है? हमारे जो रेबिट है उसमें ये सिस्टम में प्रेजेंट होता है। इसका डायग्राम मैं आगे दिखाने वाली हूँ आपको। ये क्या है? मैमल्स के बोन है, ठीक है। इसमें जो नीचे है हार्वेशन केनाल है, ठीक है, और उसके ऊपर है एडजस्ट हार्वेशन सिस्टम। यहाँ पे बोन मेरो होगी, ठीक है। बोन मेरो में एंडोस्टेटियम है वो भरा रहता है और इसके जो बीच बीच में सीलिया प्रेजेंट होंगी। ऊपर इसका पार्ट है पेरियोस्टम और बीच में है योक मैन केनाल, ठीक है। तो जो डब्ल्यूबीसी का पार्ट है वो क्या करेगा, इसको येलो कलर का होगा और जो आरबीसी वाला पार्ट होगा वो नीचे होगा, वो रेड कलर का होगा। डब्ल्यूबीसी वाला पार्ट है इसको क्या करेगा, इम्यून सिस्टम प्रोवाइड करेगा और जो आरबीसी वाला है जो वो उसको क्या प्रोवाइड करेगा, रेड ब्लड सेल प्रोवाइड करेगा। जो येलो बोन मेरो है वो बीच में बॉडी के प्रेजेंट होगा, जो सॉफ्ट पोर्शन होगा और वो क्या करेगा, येलो कलर का होगा। और जो रेड बोन मेरो है वो कितने कलर का होगा, रेड कलर का होगा। और जिसका क्या काम है, इसका फ़ंक्शन है आरबी का फॉर्मेशन करना और डब्ल्यूबीसी का फॉर्मेशन करता है डब्ल्यूसी बोन मेरो। अब हमारा जो लास्ट क्वेश्चन है उसके बाद कर लेते हैं the glomeruli in rabbit are limited to. तो जो हमारा ग्लोमेरुलाई है रेबिट में वो कहाँ तक जाता है, तो ये कॉर्टेक्स या कॉर्टेक्स तक जाता है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए, ठीक है। तो हमने देख लिया ये क्या है, ऑप्शन ए है वो करेक्ट है। यहाँ पे कॉर्टेक्स Then next question की बात करते हैं। Atlas vertebra of rabbit is characterise by ठीक है? तो उसमें ऑल ऑप्शन है वो करेक्ट है। Absence of centre absence of ये तो हमने पहले भी कर लिया था। Next question is the third ventricle is found in the brain of rabbit ना कि हार्ट रेबिट के हार्ट में नहीं होगा ब्रेन में होगा, ये वेंट्रिकल सिस्टम है जो। यहाँ पे मैंने कुछ हिंदी में भी लिख दिया आपके लिए floating rib are found in rabbit और मैमल्स ठीक है मैन तो बी और डी दोनों करेक्ट हैं, जो पसले स्टर्नम तक नहीं पहुँचता, ठीक है, उसको क्या कहते हैं फ्लोटिंग रिब्स यानी कि फ्री रिब्स है। टेन इलेवन और ट्वेल्व और रिब्स को फ्लोटिंग रिब्स कहते हैं। आज तो आपको ये क्वेश्चन पूछा कि रेबिट फ्लोटिंग रिब्स किसमें पाई जाती है? अब ये भी पूछ लिया जा सकता है कि फ्लोटिंग रिब्स कौन कौन से होते हैं, नंबर में पूछ लिया जाए तो टेन इलेवन ट्वेल्व क्या होती हैं, फ्लोटिंग रिब्स होती हैं और खरगोश में पाई जाती है, यानी रेबिट में पाई जाती है, मानव में भी फ्लोटिंग रिब्स पाई जाती हैं। ये क्वेश्चन है वो है sigmoid notch in rabbit is found in radioulna, ठीक है, इसका ऑप्शन ए है वो करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। Next question is acromion process is found in bone of rabbit, B scapula of pectoral girdle, B correct हो जाता है यहाँ पे। अब आगे बढ़ते हैं हम। जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है the cheek bone in rabbit is the zygomatic है, बी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। जो चिक बोन है रेबिट की वो क्या है, जाइगोमेटिक, जाइगोमेटिक है वो क्या है, चिक बोन है rabbit. Next question, adjoining bone of frontal in rabbits skull are, A option is correct, nasal and parietal, nasal and parietal. Obturator foramen of rabbit.